किसान भाईयों जोंडेयर 50-50D और इसमें क्या खास्यद है उसके वारे में आपको पूरी फुल डिटेल वीडियो आपको दिखा रहे है तो चलिए भाईो वीडियो को सुरू करते हैं, और जन भाईो ने वीडियो को देख लिया है, सस्क्राइब चैनल को नहीं किया, तो सस्क्राइब जलू कर ले, आपके लिए अच्छे जानकारी लेकर आती रहते हैं, ट्रैक्टरों से संबंदित, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को भायू यह जो अंडियर का 50-50 D tractor है 50 horse power की range वाला अध्वाला यह ट्रैक्टर है और 50 से 55 की जोर मारता भायू यह ट्रैक्टर तो आप यहां पे देख सकते है गियर प्रो यह ट्रैक्टर है गियर प्रो यह यहां single Accepting power steering road में आपको यहrous ट्रैक्टर मिल जाता है कमपनी इसमें आपको यहाँ पर गाड देती है जिससे आपके पैर जले नहीं इसके जो यहाँ से जो हीट आती है तो उससे आपका पैर ना जले जायासे आप लंबी unbelievable गीना तो यहाँ चितर खितों में हैं यानि चवुदा से बड़े छओद नौठाईस है फंद रहा है यानि मजबूत बनाइगा आपकी मिटी में अपने खेतों में तो आप इसे आसानी से कोई भी मौटा बड़ा काम आसानी से कर सकते हैं, काफी बड़ा यह ट्रैक्टर है, छोटा मचसमगना भाय, आप इसे, और, यह 50-50 D ट्रैक्टर है। और इसमें, आपको silencer देखने को यह है, गोल से पाई बला, इसमें आपको silencer देखने को जब जादा है, काफी सांदर और अच्छा ट्रैक्टर कंपनी ने लॉंच किया है किसान भाईयों के लिए और यह जो अंट्रियर की जो खासियत होती भाईयों यह देख रहा है आप इसका जो ग्रीन कलर है काफी बढ़िया कलर है यह अलग पहचान बता देता कि यहां जो अंट्रियर है उसके बाद में आपको एक बात और को एक साथ एक गती से समान घुमा सकते और उसके लिए यह जो ट्रैक्टर है काफी बढ़िया दमदार ट्रैक्टर माना जाता है जो अंट्रियर का आप कुछ किसान भाई कहेंगे कि यह सभी ट्रैक्टर की अच्छा ही बताता है कोई बेकर ट्रैक्टर हो तो उसे बेकर बत चाहिए अम में इसी अधर उसकी बात नहीं करता कि जैसे कोई अच्छे ट्राइक्टर को बेकार बता तो ऐसी बात नहीं भाई होगी ये ट्राइक्टर काफी अच्छा है और किसान भाईयों की लेने गया क्योंकि ये made in India का tractor बना हुआ है यहाँ से देख सकते हैं made in India में यह tractor बना हुआ है तो काफी बढ़ी अट्रैक्टर है और अगले टायर इसके हैं आपको 750 सूलागे समें अगले टायर मिल जाते हैं और कंपनी यहाँ पे आपको दो pump देती हैं एक साथ जोड़ कर गे एक power steering रहता है यह एक hydraulic के लिए रहता है यह पंप समें और उसके बाद में मैं आपको बताओ इसके जो मड़गाड आप देख सकते हैं मड़गाड काफी बड़े हैं मड़गाड देख सकते हैं और इसके parking light और indicator आप यहाँ पे देख सकते हैं काफी बड़े है other tractor की मकाबले इसमें यह आप लैंप देख सकते हैं यहाँ पे काफी इसमें यह बड़ा लैंप इसमें दिया हुआ है जो की अच्छा काम करता है यह ट्रैक्टर जैसे आप रात में खेतों में चलाते हैं अपने ट्रैक्टरों को तो यह आसानी से काम करता है यह ट्रैक्टर और अच्छे इसका प्रदरसर रहता है और अच्छे इसका उजिला रहता है इसमें काफी बड़ी इसमें हेलो जल लैंप पुलाव लैंप दिया है यहाँ पर और यह आप जैसे नंबर प्लिट यहाँ पर लगाना चाहिए तो यहाँ पर कंपणी एक यहाँ पर बलब देती है जिससे आपका जो ट्रैक्ट है उसमें आप यहाँ पर नंबर प्लिट भी और इसके बार में इसमें जो sensing रहती है इसमें काफी जगरदस्त इसमें sensing दी हुई है company नहीं यहाँ पर देख सकते हैं त्री linkage point system यहाँ पर देखने को आपको मिल जाता है कि ऐसी भी आपकी मिठ्टियू उस हिसाब से आप यहाँ से चला सकते हैं और इसमें company आपको top link साथ मे पूरने का नहीं है ये काभी जवरदस्त है ये और इसकी एक बार हिच आप देख सकते हैं काभी हैबी ड्यूटी ये हिच है इसकी और ये हैबी ड्यूटी ट्रैक्टर है इसमें चैन सिस्टम आपको देखने को मिल जाता है वो यूज है जैसे आप अपने खेत्वों में चला देख लएं तो कोई अमपलीमेंट चला रहा हैं तो वो आपका हिलता नहीं धरू-धर नहीं होता तो उसके लिए ये बेश्र ट्रैक्टर माना जाता है भाईो मैं ट्रेक्टर की अच्छा ही नहीं कर रहा यह ट्रेक्टर है ही अच्छा ही वाला पचास-पचास-डी है नाम इसका और यह यहां से आप देख सकते हैं इसमें A, B, C वाला और यह रिवर्स गिया है इसमें तो किसान भाईयो यह जो ट्रेक्टर है मल्टी स्पीड रिवर्स एंड फॉरवर्ड गियर वाला यह ट्रेक्टर है और इसमें जतना गियर में यह आगी आता है उतने ही गियर आप डालकर कोई इसको पीछे बैक कर सकते हैं तो इ यहाँ पर आप सीट देख सकते हैं तो काफी इसकी एड़ेस्टिवल आपको सीट मिल जाती है डेफरेंशियल लॉक के बारे में मैंने आपको जान कर दी यहाँ पर ड्राइबर सीट के पास मैं इसमें पोजिशन कंट्रोल और ड्रफ्ट कंट्रोल सस्टम आप देख सकते है आप काफी इसका बड़ा फिलेट फॉर्म दिया है कंपनी ने और यह जॉंडियर की जो हैलोजर है आप देख सकते हैं काफी सांदार है रात में इसमें आप टार्च मारेंगे तो यह घूरेगा ट्रेक्टर ऐसा कंपनी ने इसको मैनुफेक्चर किया है जॉंडियर को काफ तीन शिलन्डर के साथ में इंडिया इसमें गलास फिल्टर मिल जाता है और बाद में ये ऋसके बाद में ये जो आप यह पीडियो सिस्टम भी यह आपको जाता है जो की बढ़िया है बहुत ही सांधाघ ट्रैक्टर वीडियो यदि आपने अभी तक देखियो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरू कर ले एक बार इसके टैंक के बारी में और दखाऊ में आपको कंपनी यहां पर आपको टूल वक्स देती है जैसे आप अपना जरूरत के मताबग करने जो आपके त्राली में अपना लाइटिंग बगएर अटेच कर सकते हैं और इसमें सिंगल डिस्ट्रिब्यूटर और डेवल डिस्ट्रिब्यूटर का भी आपको इसमें और ओप देख सकते हैं ये सेंसिंग के लिए कंपनी नियां पर एक रौड दी है जिससे ट्रैक्टर आपका सैंस का बहतर लाब होगा और इस ट्रेक्टर को आप खरी सकते हैं कि मैं तो मैं यहां का आपko पता रिताता हूं यह तो आप दिये गए नमबर पर आप कॉल करके यहां पर आ सकते हैं और ट्रेक्टर आपको अच्छा लगाओ तो एक वीडियो को एक लाइक चैनल को सब्सक्राइब जुरू कर लें नमस्कार हमारे सभी किसान भाईओं के लिए राम राम धी तो किसान भाईओं यह की जो प्राइज आपको बता दूँ एक बार आठ लाग 70,000 रुपे से 8,80,000 रुपे तक का यह पढ़ सकता है आपके लिए और यहाँ पर आपको पता बता दिया है तो आप यहाँ पर आकर संपर कर सकते हैं तो आपको कुछ पैसे कम करके भी दिया जाएगा यह ट्रैक्टर राम राम जी